यहां डिस्कशन हम ये कर रहे हैं कि जो agricultural land होता है उसे बेचने पर capital gain tax लगता है या नहीं लगता। आंसर इसका कहां दिया मिलेगा? सेक्शन 214 कैपिटल एसेट की परिभाषा में। कैपिटल एसेट को डिफाइन किया है सेक्शन 214 में, और उन्होंने बताया है कि capital asset does not include, capital asset में शामिल नहीं होगा agricultural land in rural area in India. India के, यानी India होना चाहिए, India, India के गांव के क्षेत्र में जो agricultural land है वो कैपिटल एसेट नहीं है, उसे बेचने पर capital gain tax नहीं होगा। इसका मतलब हुआ कि एग्री, अगर agricultural land urban area में है उसे बेचा गया तो capital gain tax हो सकता है। सर हो सकता है क्यों बोला आपने? क्योंकि वहां भी एक पॉइंट ध्यान रखना होता है कि अगर गवर्नमेंट ने कंपलसरी एक्वायर कर लिया है तो सेक्शन 10 क्लॉज 37 में उसको एग्जम्पशन मिल जाती है। अभी हमारा मोटिव क्या है कि अगर agricultural land rural area, India के रूरल एरिया में बेचा गया, मतलब रूरल एरिया के अंदर सिचुएटेड है और उसे बेचा गया तो capital gain tax नहीं है। अब सर रूरल एरिया डिफाइन है या नहीं? रूरल एरिया डिफाइन नहीं है, डिफाइन है अर्बन एरिया। तो जो अर्बन एरिया नहीं है, जो अर्बन एरिया नहीं है वो रूरल एरिया कहलाएगा। यहां तक भी क्लियर हो गया। तो इसका मतलब डेफिनेशन किसका है? अर्बन एरिया का। अब अर्बन एरिया पर हम आते हैं। अर्बन एरिया में भी दो बाइफर्केशन है, एक प्योर अर्बन और एक डीम्ड अर्बन। डीम्ड मैंने नाम दिया है, वैसे आप इसे दूसरा नाम दे सकते हो एक्सटेंडेड अर्बन एरिया, इसे आप नाम दे सकते हो एक्सटेंडेड अर्बन एरिया। ये दोनों ही अर्बन एरिया माने जाएंगे, प्योर अर्बन एरिया भी और डीम्ड अर्बन एरिया भी, दोनों ही अर्बन एरिया माने जाएंगे। तो agricultural land को बेचकर अगर आप capital gain tax नहीं देना चाहते तो एक, आपका agriculture land इस एरिया में सिचुएटेड नहीं होना चाहिए। अर्बन एरिया की परिभाषा है वैसा क्षेत्र जो किसी म्युनिसिपैलिटी या कंटोनमेंट बोर्ड के अंदर आता हो, जिस म्युनिसिपैलिटी की आबादी लास्ट जनगणना के हिसाब से, अंतिम जनगणना के हिसाब से दस हजार या उससे ज्यादा है, उसे हम अर्बन एरिया कहते हैं। ऐसा एरिया जो किसी नगर निगम क्षेत्र के अंदर आता हो या कंटोनमेंट बोर्ड के अंदर आता हो, जिसकी आबादी अंतिम जनगणना के हिसाब से दस हजार या उससे ज्यादा है, ठीक है। तो इसका मतलब अगर उस म्युनिसिपैलिटी का की आबादी दस हज़ार से नीचे है तो वो तो अर्बन एरिया नहीं कहलाएगा। तो दस हज़ार या उससे अधिक होना चाहिए। हालाँकि प्रैक्टिकल हमारे देश में ऐसी कोई म्युनिसिपल एरिया नहीं है, नगर निगम नहीं है जहाँ दस हज़ार से भी कम आबादी है मैक्सिमम। लेकिन टेक्निकली कह लें, एकेडमिक कह लें, क्वेश्चन में पूछा जा सकता है, उस पर हमें ध्यान देना पड़ेगा। तो जो जमीन नगर निगम के अंदर नहीं है उसको अभी छोड़ दीजिए। जो जमीन नगर निगम के अंदर है और नगर निगम की आबादी दस हजार या उससे अधिक है तो वो अर्बन एरिया माना जाएगा और उस पर capital gain tax होगा। ये एग्जाम्पल हमें ये बता रहा है कि हमारे पास कुछ agriculture land है, साथ में इसके शॉर्टेस्ट डिस्टेंस भी दिए गए हैं कि ये कहाँ सिचुएटेड है और ये किसके दूरी में सिचुएटेड है, वो अर्बन एरिया भी गिवन है। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि एक है प्योर अर्बन एरिया जहाँ पर हमें पॉपुलेशन चाहिए मोर देन और इक्वल टू टेन थाउजेंड। अगर more than equal to ten thousand है तो वो अर्बन एरिया में आ गया। अब हम आते हैं डीम्ड अर्बन एरिया में। सपोज करें कि ये एक एरिया है जो किसी नगर निगम के अंदर आता है और यहाँ की आबादी दस हजार या उससे ज्यादा है। ले लेते हैं यहाँ की आबादी अस्सी हजार है। तो ये जो मैंने बनाया है, क्षेत्र बनाया है, ये तो अर्बन एरिया है, that is called pure urban area. ये है प्योर अर्बन एरिया। अब इस अर्बन एरिया के चारों तरफ शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, चारों तरफ कुछ दूरी तक सरकार मानती है कि ये कुछ दूरी तक भी जो एरिया सिचुएटेड है वो भी अर्बन की परिभाषा में आएगा। इसको हम कहते हैं डीम्ड अर्बन या extended urban area, urban area. तो जो बाहर का क्षेत्र है, सरकार का मानना है, लॉजिक लॉजिक ये है सरकार का कि उस आसपास के क्षेत्र को भी आप इसके साथ जोड़कर देखें और वो भी डेवलप हो रहा है तो उसे भी हम डीम्ड अर्बन मानेंगे। इसका मतलब अगर agriculture land आपके इस येलो एरिया में आ रहा है, उसे बेचने पर capital gain tax है। अगर इस एरिया में आ रहा है, डीम्ड अर्बन एरिया में आ रहा है, उसे बेचने पर भी capital gain tax है। अगर इससे भी दूर आ रहा है तो फिर capital gain tax नहीं लगेगा। ठीक है सर, ये दूरी कितनी है, कितनी दूरी तक हम डीम्ड मानेंगे, यह निर्भर करता है कि प्योर अर्बन एरिया की आबादी कितनी है।
अगर आबादी दस हजार से लेकर एक लाख तक है तो दो किलोमीटर के आसपास का क्षेत्र डीम्ड अर्बन एरिया आएगा और capital gain tax वहां बनेगा। एक लाख से दस लाख तक की अगर आबादी है उस प्योर अर्बन एरिया की, तो उसके इर्द गिर्द छह किलोमीटर का जो एरिया है वो डीम्ड अर्बन एरिया माना जाएगा। और अगर दस लाख से एबव आबादी है तो आठ किलोमीटर का एरिया डीम्ड अर्बन एरिया माना जाएगा। ये तो मैंने आपको प्रोविजन समझा दिया, रिवाइज करा दिया। अब क्वेश्चन पर आते हैं। नंबर ए, ये जो हमारे पास जमीन है, हम अज्यूम करके चल रहे हैं कि ये सारी जमीन agricultural land है, ठीक है, agricultural land है। ये जो जमीन है ये एक किलोमीटर के रेंज में है, मतलब main urban, main urban area में नहीं है, अर्बन एरिया के इर्द गिर्द है। Shortest aerial distance from the local limit of municipality और कंटोनमेंट बोर्ड, और वो जो म्युनिसिपैलिटी है उसकी आबादी सेकंड इस कॉलम में दिया हुआ है, थर्ड कॉलम, फोर्थ कॉलम में दिया हुआ है, कितनी आबादी है। अब जैसे आबादी है नौ हजार, तो वो तो एरिया ही अर्बन नहीं हुआ। जब एरिया ही अर्बन नहीं है तो उसके इर्द गिर्द के बारे में तो सोचना ही नहीं चाहिए। ये तो हो गया हमारा agricultural land, जिस पर हम एग्रीकल-, इसे हम कह सकते हैं rural agricultural land, R A L, rural agricultural land in India. तो ये कैपिटल एसेट नहीं माना जाएगा। अब आते हैं आबादी बारह हजार है तो दस हजार से ज्यादा आबादी है, तो यहां पर हमारा रेंज कितना बनना चाहिए, आसपास का रेंज कितना बनना चाहिए, दो किलोमीटर। ग्यारह लाख आबादी है तो हमारा रेंज कितना होना चाहिए, आठ किलोमीटर। अस्सी हजार आबादी है, हमारा रेंज कितना होना चाहिए, दो किलोमीटर। तीन लाख आबादी हमारा रेंज कितना होना चाहिए, छह किलोमीटर। बारह लाख आठ किलोमीटर। आठ हजार ये तो रूरल agricultural land बन गया। उसके बाद चार लाख आबादी है तो आसपास का रेंज कितना होना चाहिए, छह किलोमीटर। दस लाख से ज्यादा आबादी आठ किलोमीटर, दस लाख से ज्यादा आबादी तो आठ किलोमीटर। ये मैंने रेंज बता दिया। अब एक्चुअल में जो जमीन है वो कहां सिचुएटेड है, देखिए जो रूरल agricultural land है प्योर, उसके लिए तो ये सब देखने की जरूरत नहीं है, ये दो तो हमारे प्योर agricultural land ही हो गए। अब हम आते हैं नेक्स्ट नंबर पे, क्या बी नंबर का agricultural land हमारे रेंज के अंदर आ रहा है, दो किलोमीटर के अंदर आ रहा है? यस, ये आ रहा है, तो ये अर्बन agricultural land माना जाएगा और इस पर capital gain tax आपको देना पड़ेगा। नेक्स्ट दस, अ, आठ किलोमीटर का रेंज है और ये कितने किलोमीटर पे सिचुएटेड है, दो किलोमीटर, यानी रेंज के अंदर आ रहा है, अर्बन agricultural land tax देना पड़ेगा बेचने पर।
दो किलोमीटर का रेंज है, दो किलोमीटर का रेंज है और ये तीन किलोमीटर में सिचुएटेड है, यानी रेंज के बाहर चला गया, तो इसे भी हम रूरल AGRICULTURAL LAND बोलेंगे। ये अर्बन नहीं बन पाया, ये रूरल AGRICULTURAL LAND है, तो इसके ऊपर टैक्स नहीं देना, इसके ऊपर टैक्स नहीं देना और इसके ऊपर भी नहीं देना। छह किलोमीटर का रेंज है, चार किलोमीटर के अंदर है, यानी ये अर्बन AGRICULTURAL LAND है और इसके ऊपर टैक्स देना पड़ेगा। आठ किलोमीटर का रेंज है, पाँच किलोमीटर के अंदर सिचुएटेड है, विद इन रेंज है, यानी अर्बन AGRICULTURAL LAND है, आपको टैक्स देना पड़ेगा। छह किलोमीटर का रेंज है, सात किलोमीटर में सिचुएटेड है, यानी रेंज के बाहर है, तो ये रूरल AGRICULTURAL LAND है, आपको टैक्स देने की जरूरत नहीं। आठ किलोमीटर का रेंज है, आठ किलोमीटर में ही सिचुएटेड है, तो ये अर्बन AGRICULTURAL LAND बन जाएगा, इस पर टैक्स देना पड़ेगा। आठ किलोमीटर का रेंज नौ किलोमीटर पे सिचुएटेड है, यानी रेंज के बाहर चला गया, तो ये रूरल AGRICULTURAL LAND है, इसको बेचने पर टैक्स नहीं देना। तो ये उम्मीद करता हूँ कि आपको यहाँ समझ आया कि AGRICULTURAL LAND अगर आप बेच रहे हो तो capital gain tax के रेंज में आप आओगे या नहीं। मोटे मोटे तौर पर है दोस्त, अभी जैसे जहाँ भी मैंने कांटा लगा दिया कि नहीं आओगे, वो तो बेचने पर आपको कोई टेंशन नहीं लेनी, लेकिन जहाँ जहाँ मैंने टिक कर दिया कि ये है यस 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 यस, अगर ऐसी परिस्थिति में आपके पास AGRICULTURAL LAND है और उसे गवर्नमेंट ने कंपलसरी एक्वायर किया, तो फिर आप सेक्शन 10 ब्रैकेट 37 में बच जाओगे। और मान लीजिए कि सर गवर्नमेंट ने नहीं एक्वायर किया, हमने जनरल केस में बेचा है, तो वहाँ भी आपका कैपिटल गेन बनेगा जरूर, टैक्सेबल होगा जरूर, लेकिन फर्दर आपके पास सेक्शन 54 बी में ऑप्शन मिल जाएगा कि आप उस कैपिटल गेन को बचा सकते हो। उम्मीद है क्लियर रहा होगा आपके पास AGRICULTURAL LAND से रिलेटेड कोई भी पॉइंट, कोई भी डाउट। डन।